Hello friends welcome back to another new video and also आज का वीडियो आपको जरूर देखना होगा क्योंकि आज के इस वीडियो में हम दोनों कॉम्पीटर के बीच में यहां पे फाइट लगाने वाल है क्योंकि दोनों के इस वीडियो में करने वाल है दोनों में से कौन सा स्मार्पोन बेटर है और डीटेल में कंपरेजन करने वाले साइब बाय साइट सबी चीजों का वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो सकता है आपको ज्यादा कुछ ने करना आपको जर्ष्ट वीडियो को लाइक करना है और चलते चलते चैनल को करके बिल आइकन को भी आउन कर देना है ताकि इससे इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको रेगुलर चैनल पर देखने को मिल जाएंगे सो चिलें बिना किसी दिरे के आज की सिरो को स्टार्ट करते है तो दोसों रिसेंटली दोने स्मार्पोन ब्रेंड ने यह पर उनकी नि मिल जाता है फ्राइस दे सकते रेड्मी नो ट्विल की अठरा रुपर निकल के आच चुकी है एंड रिल्मी टेन फोर जी की प्राइस यह पे चोदा रुपर निकल के आच चुकी है एंड दोने स्मार्पोन के अंदर दू बेंचमा स्कोर के बार में बात करेंगे तो रेड में देखिए आपको glossy finishing के साथ मिल जाता है काफी premium design मेल जाता है and on Redmi Note 5G में फिनिशिं का look मिल जाता है वेसे दोस्तों दोने smartphone में आपको fingerprint smudges देखने को भी चैंगे and दोने smartphone में आपको scratches वगर आने का डर है बर दोने smartphone के design के मामले में बात करेंगे तो मुझे Realme 10 के जो डिजान है वो थोड़ा सा बेटर फील लगा है इसके बाए दोस्तों दोने स्मार्टफोन के साइट के फ्रेम्स के बार में बात करेंगे तो दोने स्मार्टफोन में आपको फ्लाट एजस मिल जाएंगे बड़ दोस्तो Realme 10 के जो फ्लाट एजसे ना पूरा का पूरा बॉक्स डेजन जैसा मिल जाएगा वट रेड्मी नोट विल फाजे में देखेंगे बैक साइट सापको हलके से एफे करूशेप देखने को मिल जाता है इसके बाए दोस्तो दोने स्मार्टफोन के रेट सेट में देख सकते हैं तो दोने स्मार्टफोन में आपको पावर बटन मिल जाता है उपर के सेट में आपको वोल्म रोकर कीज मिल जाती है और उसी पावर बटन में देख सकते हैं आपको साइड माउंट फिजिकल फिंग 3.5 mm audio jack मिल जाता है बाकी दोने स्मार्टफोन में प्राइमेर माइक्रफोन है चार्जिंग पोर्ट है प्राइमेर स्पीकर है उसके बाद दोस्तों टॉप से में देखेंगे आपको रेड्मी नो टुल 5G में 3.5 mm audio jack मिल जाता है आयर ब्लस्टर मिल जाता है एंड दोने स्मार इंचेस का फुल फुल हईट्धी फ्ल्स डिडिस प्लेय मिल जाता है और दोने स्मार्टफोन स्वाइपको सुपर एइयं इसके बात करेंगे तो डिस्पले देखने मिल जाएगे अम वाइबरन कलर्स देखने मिल जाएंगे और ض clarity मिल जाएगे आ stuffs good धोड़ visão यहफ़ रैटर मिल जाएगा क्योंकि इसम में 200 की यहीग गार्फ़ प्यडेटने मील जाए ए tips will do not 90 ن imminent की mg यह वाड़ करेंगी टो ज्यादा कुछ के बार में बें वेनीब सकता क्यूंकि दोने फोन में आपको त्क सिर्फ डौ मेल जाती है ड्ली लिडमी 921 में आपको 48 अब दोस्तों हम दोनों पहने हैं, अब दोने स्माइट पहना हैं एकिक यचि को चीक करनेगे हैंी तो बहुत होने में थोड़े डाफोन ही कि सब करें, रहुत हने हैं रेलिमी का भी यहाँ पर सेकंड लोग आ चुका है लेकिन दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है Redmi Note 12 5G और उसके बाद पुरंद यहाँ पर देखेंगे Redmi Note 12 5G स्टार्ट हो चुका है इसके बाद दोस्तों दोने स्मार्टफोन में वीडियो रेंडरिंग एक्सपोर्टिंग का स्पीड को चेक करने वाले हैं तो हमने यहाँ पर दोने स्मार्टफोन में काइन मास्टर को सेट किया है लेकिन आप यहाँ पी रिजडर को च dip कर देख सकते हैं लेकिन आपढर िडर्ऽ वीडियो को चेक आउट करके देख सकते हैं वीडियो का काफी तेज़ी से एक्सिपोर्ट कर रहा है और आप यह क्यμε凶ना है। के मिडियेटेक G99 में आपको वीडियो एडिटिंग एंडियो एक्सपोर्टिंग के स्पीड है वो आपको फास्टर मिल जागा एस केंपर तो रेड्मी नोट 12 5G इसके बाद हमने कुछ अप्लिकेशन्स या पर सेट के स्पीड टेस्ट को चेक करने के लिए तो दोने फोन में देखेंगे सेम इंटरनेट को चुका है और दो सम्ट्राइक करने तो सबसे पहला रेड्मी नोट 12 5G में सबसे पहले याउप इसके। तो सोचल मेरे के एपलिकेशन को च्राइक करेंगे सबसे पहला Instagram तो Instagram open करने के बाद little bit थोड़ा सा जल्दी यापर Realme 10 ने open किया है कोई बाद हम फिर से try करके देखेंगे so फिर से Instagram यापर little bit सबसे पहला Realme 10 ने open किया है इसके बाद उसो try करने वाले Twitter applications so Twitter applications मेरे सबसे दोने फोन में सेम टैम पे लाँच हो चुका है इसके बाद try करने वाले Facebook तो Facebook भी यार मेरे सबसे दोने फोन में सेम टैम पे लाँच हो चुका है इसके बाद उसो try करने वाले फिर से Facebook देखते हैं कि फिर से तो मेरे सबसे देखेंगे यार सेम टैम पे लाँच हो चुका है दोने फोन में इसके बाद ट्राइ करने वाले streaming application जूकि है Disney Plus Hotstar तो मेरे सबसे दोने phone में same time पे यहाँ पे Disney Plus Hotstar open हो चुका है कोई बत नहीं हम यहाँ पे next application ट्राइ करने वाले Flipkart तो shopping applications Flipkart मेरे सबसे सबसे पहले Realme 10 ने launch किया little bit वैसे दोने smartphone में ज्यादा बड़ा difference तो नहीं लग रहा है इसके बाद आसो ट्राइ करने वाले Amazon application so Amazon application मेरे सबसे Redmi Note 12 ने सबसे पहले open किया little bit इसके बाद आसो ट्राइ करने वाले यहाँ पे Chrome browser so Chrome browser दोने smartphone में same time पे launch हो चुका है इसके बाद आसो ट्राइ करने वाले YouTube application so YouTube application मेरे सबसे यहाँ देखेंगे Realme 10 ने सबसे पहले launch किया है उसके बाद तुरुत यहाँ पे Realme Note 12 का launch हो चुका है इसके बाद आसो ट्राइ करेंगे play store application तो मेरे सबसे यहाँ पे Realme 10 ने सबसे पहले play store को launch किया है इसके बाद आसो एक छोटा सा game को launch करके देखने वाले जिसका नाम है hill clam racing so same time हमने open किया है so इसके बाद starting logo तो दुने phone में same time पे आ चुका है तो यहाँ पे मेरे साब से Redmi Note 12 5G ने सबसे पहले game को open किया है and उसके बाद Realme 10 smartphone में hill clam racing जो game उसको open किया है तो दोस्तों आप देख सकते है speed test में कभी यह smartphone आगे जाता है कभी वह smartphone आगे जाता है तो दोने smartphone में देखेंगे same amount of applications हमने यह पे बेगरों में open करके रखा है and कुछ social media के applications में देखेंगे हमने खुद का profile page open करके रखा है जैसे कि Instagram में Facebook के Twitter है उसके बाद YouTube का channel है सारे के सारे social media पे हमने एक channel का जो link है वो open करके रखा है so चलिए RAM management को check करते है तो यहाँ पे gallery application ने same time पे open हो चुका है कोई भी यह पे preload का time ले लेता है इसके बाद Realme 10 ने थोड़ सा preload का time लिया है उसके बाद Realme 10 के बाद Redmi भी थोड़ा preload का time लेता है and इसके बाद तो try करेंगे Instagram applications तो यहाँ पे दोने phone ने यहाँ पे preload के लिए time लिया है and इसके बाद Twitter को open करेंगे तो यहाँ पे little bit Redmi Note 12 5G ने preload के लिए time लिया है इसके बाद Facebook को try करेंगे तो Redmi Note 12 5G उसने भी preload के लिए time लिया है and इसके बाद Disney Plus Haustar को open करेंगे तो दोने फोन में same time पे open ho चुका है और इसके बाद उसम open करेंगे flip card तो flip card यार दोने फोन में little bit थोड़ सा अपर pre loading के लिए time लिया था उसके बाद amazon को try करेंगे so amazon दोने फोन में अपर pre loading के लिए time हो चुका है उसके बाद chrome browser को try करेंगे तो दोने फोन आफ प्रिलोडिG के लिए टाम लेता है उसके बाद दोने के दोने फोन आफ प्रिलोडिंग के लिए तई कभी यहाइ पकलतीWhop जाती है तो दोने phone में से में किसी भी phone का या पे RAM management बेटर नहीं भूल सकता है, या फिर Vringe में भी बह सकता, या फिर ज़ाइच बात करएंगे तो जیदा भी आपको difference देखने को नहीं मिलेगा, बस आपको फोड़ा बत 19 भाथ की science का difference देखने को मिल जागा, रेल्मी 10 हो गया या फिर रेल्मी नोटिल हो गया दोने में आपको बेटर एक्सपेरिंस मिल जागा परफॉर्मस के मामले में मतलब भी ठीटक परफॉर्मस मिल जागा वेसे दोस्त आपको कौँसा स्मार्टफॉन अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बता सकते हैं सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे इंट्रेस्टिंग वीड टेक केर